इंडिया न्यूज के डिजिटल चैनल इन खबर पर आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं राकेश पांडे। बात होगी टीम इंडिया के नए कोच की और चर्चाएं इस बात को लेकर चल रही है कि टीम इंडिया का नया कोच कौन हो सकता है। सीएसी के ऊपर जिम्मेदारी है कि वो टीम इंडिया के नए कोच का चयन करे, सिलेक्शन करे। सीएसी यानी Cricket एडवाइजरी कमेटी, जिसमें कपिल देव हैं, अंशुमान गायकवाड़ हैं। इस Cricket एडवाइजरी कमेटी ने छह नाम शॉर्टलिस्ट कर लिए हैं। अब इन छह नामों में से ही कोई एक शख्स होगा जो भारतीय Cricket टीम को आगे लेकर जाएगा, यानी उससे कोचिंग देगा और मुख्य तौर पर अगले साल होने वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए टीम इंडिया को तैयार करेगा। सबसे पहले आप जान लीजिए कि ये छह नाम कौन से हैं, क्योंकि इन्हीं में से पहली वजह आपके सामने निकल कर आ जाएगी। Ravi Shastri के अलावा हैं Phil Simmons, Robin Singh, Lalchand Rajput, Tom Moody और माइक हेसन के नाम शामिल हैं। और जो हमने आपको नाम बताए इन्हीं में से पहली वजह निकलकर सामने आ जाती है। पहली वजह यह है कि Ravi Shastri के मुकाबले कोई बहुत मजबूत दावेदार नहीं है। फिल सिमंस, लालचंद राजपूत या फिर हम माइक हेसन की बातचीत कर लें या टॉम मूडी की बातचीत कर लें, कोई ऐसा बहुत बड़ा नाम निकलकर सामने नहीं आया जो Ravi Shastri को इस रेस में पीछे छोड़ सके, जिसके बाद ये माना जा रहा है कि सीएसी नए कोच के तौर पर ऐलान कर सकती है Ravi Shastri के नाम का। दूसरी वजह है विराट कोहली से अच्छे संबंध। बार बार जो तस्वीरें टीम के कैंप से निकलकर सामने आती हैं, प्रैक्टिस सेशन से निकलकर सामने आती हैं, वो तस्वीरें इस बात की गवाही देती हैं कि Ravi Shastri और विराट कोहली के बीच ट्यूनिंग काफ़ी अच्छी है। वो खिलाड़ियों को बेहतर तरीके से मैनेज करते हैं, Ravi Shastri बेहतर तरीके से कम्युनिकेट कर पाते हैं। विराट कोहली अपनी पसंद के तौर पर Ravi Shastri को जाहिर भी करते आए हैं। तो पहली वजह, दूसरी वजह विराट कोहली और Ravi Shastri के बीच अच्छे संबंध। तीसरी वजह, आपको याद होगा जब वेस्टइंडीज के खिलाफ सीरीज के लिए टीम इंडिया दौरे पर जा रही थी, उस दौरान प्रेस कॉन्फ्रेंस में खुलकर विराट कोहली ने Ravi Shastri के नाम का समर्थन किया था कि वो ये चाहते हैं कि Ravi Shastri ही कोच बने। तीसरी वजह यहीं से निकलकर सामने आ जाती है, कपिल देव जो कि Cricket एडवाइजरी कमेटी में है, जिनके ऊपर जिम्मेदारी है टीम के नए कोच के चयन की। कपिल देव ये कह चुके हैं कि बतौर कप्तान विराट कोहली को ना सिर्फ हक है अपनी पसंद बताने का, बल्कि हमें भी ये चाहिए कि हम उनकी इच्छा का सम्मान करें। तो सवाल यहीं से उठे कि क्या कपिल देव ने इशारों इशारों में यह जता दिया कि नए कोच Ravi Shastri होने जा रहे हैं, क्योंकि जब वो ये कहते हैं कि विराट कोहली की इच्छा का सम्मान करना चाहिए, तो विराट कोहली की इच्छा तो यही है कि Ravi Shastri ही कोचिंग दें टीम इंडिया को। एक और वजह है, अगले साल चूंकि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है और अगर कोई नया कोच चुनकर आता है तो टीम के बीच बेहतर सामंजस्य हो पाएगा नहीं हो पाएगा। अगर कप्तान को पसंद नहीं है तो कप्तान और कोच के बीच अच्छी ट्यूनिंग हो पाएगी या नहीं हो पाएगी, ये एक बड़ा सवाल है। इसलिए भी Cricket एडवाइजरी कमेटी का ये मानना है या फिर चर्चा इस बात को लेकर चल रही है कि कोई नया एक्सपेरिमेंट बहुत ज़्यादा ना किया जाए, क्योंकि फिर ट्यूनिंग का मसला उठेगा तो टीम शायद एकजुट होकर प्रदर्शन नहीं कर पाएगी। एक और वजह है जो Ravi Shastri की दावेदारी को मजबूत बना रही है, और वो वजह है कि वर्ल्ड कप में टीम ने बेहतर परफॉर्म किया था। एक मैच हारे और उसके बाद हम वर्ल्ड कप से बाहर हो गए, लेकिन ओवरऑल टीम का प्रदर्शन अच्छा रहा। और ये इस बात की भी चर्चा चल रही है कि Cricket में कई बार टीमें लॉ ऑफ एवरेज का शिकार हो जाती हैं। तो क्या टीम इंडिया इसी लॉ ऑफ एवरेज का शिकार हो गई? और अगर सिर्फ ये वजह है तो Ravi Shastri को इसके लिए जिम्मेदार बता देना क्या ठीक होगा? इसके साथ ही लगातार जो ओवरऑल परफॉर्मेंस है Ravi Shastri की कोचिंग में, उसकी भी चर्चा चल रही है, क्योंकि Ravi Shastri की कोचिंग में ऑस्ट्रेलिया में टेस्ट सीरीज जीतने वाली पहली एशियाई टीम टीम इंडिया बनी थी। हालांकि साउथ अफ्रीका और इंग्लैंड में टेस्ट सीरीज में हार का सामना करना पड़ा था, लेकिन टीम ने जिस जज्बे के साथ वहां पर खेला था, प्रदर्शन किया था, खिलाड़ी जिस तरीके से एकजुट नजर आए थे, उसको लेकर यह चर्चा चल रही है कि Ravi Shastri को ही जिम्मेदारी दे दी जाए। तो ये करीब पांच वजहें हैं जिसके आधार पर यह कहा जा सकता है कि Ravi Shastri टीम इंडिया के नए कोच होने जा रहे हैं, या यूं कह लीजिए कि वो कंटिन्यू करेंगे अगर उनके नाम का ऐलान हो जाता है तो। तो यानी ये माना जाए, ये वजहें इस बात की गवाही दे रही हैं कि Ravi Shastri ही टीम इंडिया के नए कोच हो सकते हैं। हालांकि औपचारिक इंतजार होना, औपचारिक ऐलान होना अभी बाकी है Cricket एडवाइजरी कमेटी की ओर से। चलिए फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही, लेकिन तमाम बड़ी खबरों से जुड़ी अपडेट्स के लिए आप इन खबर के यूट्यूब पेज पर आते रहिए।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।